नमस्कार, मैं रिंकी वाजपेयी, आप देख रहे हैं Jagat News 24। दो बोरी यूरिया के लिए घंटों लाइन में लगे महिलाओं सहित किसान और प्रशासन का दावा, पर्याप्त है खाद। जीरापुर क्षेत्र में रबी सीजन की शुरुआत के साथ ही खाद की कमी स्पष्ट झलकती नजर आ रही है। किसानों द्वारा विगत दिनों में खाद की कमी को लेकर जीरापुर नगर के व्यस्ततम इंदर चौराहे पर जाम लगाकर विरोध जताया गया था। इस जाम को पुलिस प्रशासन ने किसानों को समझा समझाकर खुलवाया था। हालांकि प्रशासन खाद की पर्याप्त उपलब्धता का दावा जरूर कर रहा है, लेकिन वास्तविकता में कई सरकारी सोसाइटियों में खाद उपलब्ध नहीं होने और सिर्फ खाताधारकों को ही खाद वितरण किए जाने से नगद खाद वितरण केंद्रों पर किसानों की भीड़ लग रही है। विभिन्न गांवों से आए किसान सुबह से खाद लेने के लिए लाइन लगाकर खड़े हैं। घंटों लाइन में लगने के बाद भी किसानों को एक पट्टी पर महज दो बोरी यूरिया खाद मिल पा रही है। घंटों इंतजार करना पड़ता है। आज परोलिया रोड पर एक निजी जिनिंग फैक्ट्री पर यूरिया खाद के लिए भारी मारामारी बनी रही। इतना ही नहीं, छापीहेड़ा रोड स्थित कॉलेज के सामने भी लगभग चार पाँच सौ मीटर की लंबी लाइन में महिलाओं को भी खाद के लिए धक्के खाने पड़े। खाद लेने पहुंचे किसानों का कहना है कि बीते सोमवार सुबह से शाम तक हम लाइन में खड़े रहे, तब जाकर शाम पाँच बजे केवल टोकन दिया गया था, खाद नहीं, और बोला था कि गुरुवार को आना, आपको टोकन मिल जाएगा। लेकिन आज पुनः लाइन में लगना पड़ा। सुबह में लाइन में खड़े हैं, खाद के लिए बिल्कुल परेशान हैं। हम भूखे प्यासे लाइन में खड़े होकर खाद लेने का इंतजार कर रहे हैं। घंटों लाइन में लगने के बाद भी सीमित मात्रा में यूरिया खाद लेना पड़ रहा है। खराब वितरण व्यवस्था और सीमित विक्रय पॉइंट बनाने की वजह से किसानों में खाद को लेकर मारामारी बनी हुई है। विक्रय केंद्र पर लाइन में खड़े किसानों की मांग है कि शासन को सोसाइटियों में ही कैश पर खाद विक्रय केंद्र बनाने चाहिए, जिससे किसानों को यूरिया खाद खरीदने के लिए इतनी दूर तक न आना पड़े। खाद की कमी के चलते प्रशासन अलर्ट होकर पुलिस व्यवस्था के बीच खाद वितरण व्यवस्था की जा रही है। Jagat News 24 मध्य प्रदेश से ब्यूरो चीफ मुकेश बैरागी की खास रिपोर्ट। खबरों की अपडेट पाने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और हाँ, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Jagat News 24।